हेलो एवरीवन, चलिए आगे बढ़ते हैं हम टाइप नंबर सेवन पर। टाइप नंबर सेवन क्या है? कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस। बहुत सारे सवाल इस पर एग्जामिनर पूछता है। अब दिक्कत की बात क्या है कि कई सारे स्टूडेंट्स, अगर आपने बाई चांस कहीं पढ़ा है, नहीं पढ़ा है तो बहुत बढ़िया, फॉर्मूले से इस सवाल को करते हैं। और अब रिसेंट ईयर्स के अगर आप क्वेश्चंस देखोगे प्रीवियस ईयर वाली किताब में, तो कई सारी जगह फॉर्मूला नहीं लगेगा। वो सवाल मैंने भी यहाँ पर कुछ पिक किए। तो फॉर्मूला क्या है, क्यों हमें यूज़ नहीं करना है, कौन से सवाल हैं जहाँ पर फॉर्मूला नहीं लगेगा, नहीं लगेगा तो अपना कौन सा कंसेप्ट लगेगा, ये सारी बातें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, आराम से चिल होकर देखेंगे। सबसे पहले फॉर्मूला देखो, सीआई और एसआई का जो दो साल का अगर सवाल है तो टू इयर्स का जो डिफरेंस होगा कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का, उसका फॉर्मूला होता है पी इंटू में आर यानी कि rate upon hundred, P principal है उसकी पावर टू। कहाँ से आया ये सारी चीज़ें अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक। फिर थ्री ईयर की बात करें तो थ्री इयर्स के लिए होता है पी इंटू में आर अपॉन हंड्रेड की power two multiplied by three hundred plus R upon hundred. अब तो तीन साल ऐसे चार साल और पाँच साल का फॉर्मूला तो और ही कॉम्प्लिकेटेड होगा, तो अधिकतर तीन साल तक हमें कहा जाता है कि भाई तीन साल तक सवाल आएगा, लेकिन एग्जामिनर चार साल पाँच साल भी पूछ चुका है। तो उसके लिए क्या हमारे पास ऑप्शंस हैं, यहाँ से कैलकुलेशन बढ़ जाती है। और कई बार ये फॉर्मूला जो है जनरली तीन साल वाले वो सवाल ज़्यादा पूछता है जनरली, तो वहाँ पर भी ये फॉर्मूला भूलने की संभावना है। तो हम ऐसे अप्रोच को समझते हैं कि ये हमें रटना ही ना पड़े, ठीक है ना। तो ये लिखने की भी ज़रूरत नहीं, बिल्कुल मत लिखना, ठीक है। हाँ आ जाओ। तो सवाल को हम कैसे करेंगे, जैसे सवाल होगा हमारा टू इयर्स, टू इयर्स के लिए हम एक तरीका देख लेंगे और एक होगा हमारा थ्री इयर्स एंड अबव। अभी भी लिखो मत, ध्यान से पहले देख लो, समझ लो, बाद में नोट करना, ठीक है। तो इसके लिए हमारी क्या अप्रोच रहेगी इसको आराम से समझते हैं और प्रैक्टिस से मेन चीज़ें समझ में आएंगी। देखो आपको याद होगा लेक्चर नंबर वन में हमने बात करी थी गोल्डन रेशियो की, टू इयर्स, थ्री इयर्स और फोर इयर्स, ठीक है। फाइव इयर्स भी होता है बट जनरली वो नहीं पूछता है। तो टू इयर्स का जो रेशियो है वो क्या होता है, टू वन। थ्री इयर्स के लिए क्या होता है, थ्री थ्री वन, और फोर इयर्स के लिए क्या होता है, फोर सिक्स फोर वन। तो हमने ये बात करी थी ना कि जो ऊपर वाला नंबर है ये क्या दिखाता है, ये दिखाता है सिंपल इंटरेस्ट। अब समझो ये सिंपल इंटरेस्ट क्यों है, ये पूरा तो कंपाउंड इंटरेस्ट होता है और ऊपर वाली लाइन सिंपल इंटरेस्ट है। जैसे मैंने कहा रेट जो है, रेट जो है ट्वेंटी परसेंट है, ठीक है, और टाइम जो है वो थ्री इयर्स है, ठीक है। तो बताओ सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया। अगर मैं कहूँ मेरा पैसा परसेंटेज में कितना बड़ा होगा, तो आप ये कहोगे ना कि सर ट्वेंटी परसेंट पहले साल, ट्वेंटी परसेंट दूसरे साल, ट्वेंटी परसेंट तीसरे साल, तो थ्री इंटू में ट्वेंटी।
बस इसलिए यहाँ पर थ्री है। थ्री अब करते ना मल्टीप्लाई, किससे करते हो, जो भी रेट होगा कि ट्वेंटी परसेंट प्रिंसिपल का, जैसे मैंने कहा हमारा प्रिंसिपल हजार रुपए है तो हजार का आपने ट्वेंटी परसेंट निकाला, वो एक साल में ब्याज मिल रही है, कितना हो गया दो सौ रुपये। तो तीन साल में कितना दो सौ इंटू तीन, ऐसी चार साल में कितना दो सौ इंटू चार, एक और दो साल में कितना दो सौ इंटू दो। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो I hope आप इस बात को समझ पाए, इस बात को समझ पाए। ये वाली बात मुझे याद है, मैंने लेक्चर नंबर वन में भी बताई थी क्या कि जो ये पहली वाली जो टर्म होती है ये सभी में किस चीज को डिनोट कर रही होती है, ये डिनोट कर रही होती है सिंपल इंटरेस्ट को, ठीक है। और इसी तरीके से अगर मैं पूछूं आपसे, बताओ ये पूरा क्या है, ये पूरा क्या है, तो आप कहोगे चाहे वो ये हो, है ना, अगर मैं इंडिविजुअल कहना चाहूँ ये कह लो या केवल ये कह लो या ये केवल ये कह लो, तो ये डिनोट कर रहा होता है कंपाउंड इंटरेस्ट को। तो पूरा कंपाउंड इंटरेस्ट है, ये सिंपल इंटरेस्ट है, यानी ये क्या है बताओ, दूसरा कलर ले लूँ क्या, चलो दूसरा कलर ले लेते हैं, अभी ऑप्शन है हमारे पास तो येलो। तो ये वाली जो चीज़ हो गई ये क्या हो गई, ये कंपाउंड इंटरेस्ट बड़ा होता है माइनस सिंपल इंटरेस्ट। ऐसे ही ये क्या डिनोट करता है, ये डिनोट करता है compound interest minus simple interest. ये क्या डिनोट करता है, compound interest minus simple interest. बात समझ में आई? अरे हाँ ना बोलो ना, यूज कैसे करना है अभी वो डिस्कस करते हैं। अभी ये बात समझ में तो आ गई, अभी सवाल को देखते हैं और बार बार मैं आपको ये टेबल भी दिखाऊंगा और कुछ चीजें आपको समझाऊंगा भी। देखो कह रहा है कि the difference between compound interest and simple interest for the amount पाँच हजार रुपये दो साल में फिफ्टी रुपीज, यानी दो साल में अगर मैं सिंपल इंटरेस्ट निकालूं और कंपाउंड इंटरेस्ट निकालूं तो उसका जो डिफरेंस आएगा वो पचास रुपये आएगा। तो बताओ रेट कितना है। तो समझो बात को, हुआ क्या होगा कि जैसे प्रिंसिपल हमारा कितना है पाँच हजार रुपये है, प्रिंसिपल कितना है पाँच हजार रुपये, तो टू ईयर्स के लिए मैं क्या लिखूंगा, इंटू में टू इंटू में वन। तो इसका जो भी रेट रहा होगा, मान लो आर है तो इसका आर परसेंट निकालूंगा, वो वैल्यू यहां पर आ जाएगी नहीं आएगी बताओ। इसका आर परसेंट यहां पर आया और इसका भी आर परसेंट, इसका भी आर परसेंट यहां पर आया और उसको इंटू में वन करना है, वन मतलब जैसे हमारा प्रिंसिपल कितना है पाँच हजार रुपये है, तो अगर मैं पाँच हजार का आर परसेंट निकालूंगा तो वो आ जाएगा ये, और इसका भी आर परसेंट निकालूंगा तो इंटू में आर बाई हंड्रेड, और उसको आगे मल्टीप्लाई कर देना है किससे, वन से, तो उसका मतलब तो उसको हटा भी सकते हो, कोई बात नहीं है। तो ये जो वैल्यू होगी ये बराबर किसके, ये तो सिंपल इंटरेस्ट है, ये पूरा क्या है, ये जो वैल्यू आएगी ये सिंपल इंटरेस्ट है, ये पूरा कंपाउंड इंटरेस्ट है, तो ये क्या है सी आई माइनस एस आई, यही तो हमें निकालना है ना।
तो इसका मतलब ये कितना आ गया, तो इसकी वैल्यू हमें दी हुई है सवाल में फिफ्टी, दी हुई है नहीं दी हुई है? बस अगर आप ध्यान दो जो हमने फॉर्मूला लिखा था वो क्या था, प्रिंसिपल इंटू में आर बाई हंड्रेड का स्क्वायर। हम उसे ऐसे नहीं याद करके भाई इसका आर परसेंट उसका आर परसेंट, तो यहाँ पर एक तरीके से फॉर्मूला लगा रहे हैं। समझ में आई बात? तो अब आप काटा पीटी कर दो, फिफ्टी से ये फिफ्टी चला गया और दो जीरो से ये दो जीरो चले जाएंगे, यानी आर स्क्वायर की वैल्यू हंड्रेड, यानी आर की वैल्यू कितनी आ गई, टेन आ गई, हाँ या ना। अब इसको फील करते हैं कि यार बेसिकली हो क्या रहा था। देखो पाँच हज़ार रुपये अगर मैं, अब देखो ये है हमारा पाँच हज़ार रुपये, ठीक है ना, तो पाँच हज़ार रुपये का अगर मैं टेन परसेंट निकाल लूँगा तो कितना आएगा, फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। और इसका टेन परसेंट निकालूंगा तो वो कितना आ जाएगा, फिफ्टी रुपीज़। तो इसका मतलब एक हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये तो सिंपल इंटरेस्ट मिल जाता। मतलब अगर मैं सी आई पर ना इन्वेस्ट करके केवल सिंपल इंटरेस्ट पर भी इन्वेस्ट करता तो मुझे हज़ार रुपये ब्याज तो वहाँ से मिल जाती, और इसका फिफ्टी परसेंट ये वो एक्स्ट्रा अमाउंट है जो हमें मिल रहा है। ये पूरा क्या है, ये पूरा क्या है, कंपाउंड इंटरेस्ट। केवल ऊपर वाला क्या है, सिंपल इंटरेस्ट, तो केवल नीचे वाला क्या है, compound interest minus simple interest. यानी कि पाँच हजार रुपये को अगर आप सिंपल इंटरेस्ट पे इन्वेस्ट करते हो तो एक हज़ार मिलता है, कंपाउंड इंटरेस्ट पे इन्वेस्ट करते हो तो एक हज़ार पचास मिलता है, डिफरेंस यानी कि पचास है। बात समझ में आई? तो वही है, बस यही डिफरेंस पचास रुपए की वन है, खत्म। थोड़ा समझ में आया, ठीक है। और आगे देखते हैं, इसी में और एक चीज मैं आपको समझाऊंगा, तो बेसिक बेसिक समझ में आ रहा है, ठीक। अब देखो आगे क्या कह रहा है, the difference between compound interest and simple interest on X rupees at 6.5% per annum for two years is इतने रुपीज। तो बताओ एक्स की वैल्यू क्या है। सेम वही सवाल है, पहले प्रिंसिपल दिया था, रेट पूछ रहा था, अब उसने रेट दे दिया, प्रिंसिपल पूछा, तो प्रिंसिपल है हमारा एक्स, यानी इसका जब मैं आर परसेंट निकालूंगा, फिर से रिमाइंड करा रहा हूँ, इंटू में टू इंटू में वन, तो प्रिंसिपल का आर परसेंट ही है, लेकिन ये तो सिंपल इंटरेस्ट है, इसका आर परसेंट ये होता है कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस, तो इसका आर परसेंट उसका आर परसेंट बराबर डिफरेंस आ जाएगा, यानी कि पी इंटू में 6.5 डिवाइडेड बाई 100, और फिर से इसका अगर मैं 6.5% ले लूँ तो ये चीज़ें याद रहेंगी, फॉर्मूला हमें रटने की जरूरत नहीं कि अपॉन आर अपॉन हंड्रेड की पावर टू ना। तो this is equal to कितना, 33.80। तो आप एक बात समझ पा रहे हो यार, ये एक डेसिमल, ये एक डेसिमल, दो डेसिमल गए, दो डेसिमल यहाँ से हटा दिए, अब ये पूरा पूरा कट जाएगा लगभग, हो सकता है। तो हमने क्या किया, पहले पाँच से काट दिया इसको तेरह बार और पाँच से जीरो को काटा दो बार, सही है। तो तेरह से कट ही रहा है क्या, देख लो, तो थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स बचा आपका कितना, सेवेंटी एट, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह छिक्के अठहत्तर गया। फिर तेरह से जाएगा ये पाँच बार और फिर तेरह से गया ये आपका दो बार, ठीक है, और पाँच से गया ये हमारा बीस बार, तो टू टू जा फोर टू जा एट, एट के पीछे कई सारे जीरो जो है हमारा इस सवाल का आंसर हो जाएगा, that is option number C. Clear है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। आगे बढ़िए, कह रहा है the difference of compound interest and simple interest on a sum of ढाई हजार रुपए फॉर टू ईयर्स इज सौ रुपए। तो बताइए rate of interest per annum क्या होगा इफ, अब देखो वर्ड बस फंसाने के लिए कह रहा है, if the nominal rate of interest per annum is the same for both, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट दोनों के लिए बराबर है, and in the case of compound interest the interest is compounded annually. तो यानी कह रहा है सीआई का सवाल है, कंपाउंडिंग एनुअली हो रही है, और क्या पूछ रहा है आपसे, रेट पूछना चाह रहा है। कैसे करेंगे कि यार मेरा प्रिंसिपल तो वही ढाई हज़ार रुपये है, इसका मैं आर परसेंट निकाल लेता हूँ और फिर से मैं इसका आर परसेंट निकाल लेता हूँ, तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी that will be equal to hundred. तो दो जीरो से दो जीरो चले गए, पच्चीस से गया ये आपका चार बार चार सौ, यानी R is equal to twenty. बात क्लियर है? आगे बढ़ेंगे अगले सवाल पर। क्या कह रहा है सवाल, the difference between the compound interest and simple interest on a sum at ten percent per annum for three years is एक सौ पचपन रुपये। तो बताइए हमारा प्रिंसिपल कितना है। अब ध्यान से इस चीज को समझना, बेस्ट मेथड कौन सा है ये भी समझाऊँगा। देखो पहला मेथड आप ये देखो, जो बच्चे फॉर्मूला अप्लाई करते हैं उनके लिए दिक्कत क्या है, पहले तो फॉर्मूला याद करो। चार साल का अगर आ गया सवाल तो फॉर्मूला अप्लाई कर ही नहीं पाएँगे, कोई खतरनाक सा फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। और अब कुछ सवाल ऐसे भी आ रहे हैं जैसे ढाई साल के लिए बताओ, साढ़े तीन साल के लिए बताओ, वहां पर ये तरीका अप्लाई कर ही नहीं पाएंगे हम, ठीक है ना। बट फिर भी मैं दिखा दूं क्या एक बार, देख लो फॉर्मूला क्या है। पहले तो हमें फॉर्मूला लिखना पड़ेगा एग्जाम में कि वो याद ही नहीं रह पाएगा। तो फॉर्मूला है हमारा P इंटू में आर अपॉन हंड्रेड, चलो पहले फॉर्मूला लिख देता हूँ, इंटू में R upon hundred into three hundred plus R divided by hundred. तो यहाँ पे पावर टू छूट गई है ये। तो ये अब इसमें आप वैल्यू पुट करोगे कि भाई प्रिंसिपल इंटू में रेट कितना है पता करना है, तो आर अपॉन हंड्रेड।
देखो यहाँ पर मेरा ये प्रिंसिपल है, इसका मैं आर परसेंट लूँगा ये आ गया, इसका मैं आर परसेंट लूँगा तो ये आ जाएगा, और उसका आर परसेंट लूँगा तो ये आएगा। तो यहाँ पर मेरे को इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा, वहाँ पर केवल एक को ऐड करने से हमारा बात बन जा रही थी। तो जब वो, जब यहाँ पर अगर आप करोगे ना तो वही तो आपका ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा जो हमने यहाँ पे लिखा है। अच्छा लिखा हुआ मिट गया, ठीक है कोई बात नहीं, छोड़ो। तो बात समझ में आ रही है, तो वो फॉर्मूला जो है यहाँ से बन जाएगा, फिर ये लेंदी पड़ेगा। तो हम समझते हैं एक बेटर अप्रोच इसके लिए क्या रहेगा, ठीक है ना, ध्यान से समझेंगे। देखो और मैं एक और तरीका आपको बताऊंगा, पहले फोकस करो ढंग से। हम यहाँ पर यूज़ तो ये थ्री थ्री वन ही करने वाले हैं, ठीक है, यूज़ हम थ्री थ्री वन करेंगे, लेकिन अगर हम इसे वैसे लिखने की कोशिश करें, क्योंकि हमें यहाँ पे प्रिंसिपल पता नहीं है, ठीक है, प्रिंसिपल का मैं यहाँ पे टेन परसेंट का फिर टेन परसेंट निकालूँ, इंटू में थ्री करूँगा, प्लस जो ये वैल्यू आएगी इसका इंटू में टेन बाई हंड्रेड फिर इंटू वन करूँगा, काफ़ी कैलकुलेटिव हो जाएगा। अब इसको हम कैसे करते हैं, जैसे रेट उसने हमें टेन परसेंट बताया, रेट कितना बताया, रेट बताया हमें टेन परसेंट, तो टेन परसेंट का मतलब होता है वन बाई टेन। तो हम वैसे ही शुरू करते हैं, वन इंटू में टेन, नीचे वन से शुरू किया, फिर इंटू में टेन हंड्रेड, फिर इंटू में टेन वन थाउजेंड। तो इसको आप ऐसे पढ़ेंगे कि अगर हमारा प्रिंसिपल, इसको आप लिख लो, अगर हमारा प्रिंसिपल वन थाउजेंड होता, वन थाउजेंड होता तो सी आई और एस आई का जो डिफरेंस है वो कितना होता, ये पहले वाला तो छोड़ ही दो क्योंकि ये तो सिंपल इंटरेस्ट है, ये आ गया थर्टी और ये आ गया वन, यानी कि प्रिंसिपल अगर वन थाउजेंड होता तो सी आई और एस आई का डिफरेंस थर्टी वन होता, बट या ये दिया होगा या ये दिया होगा, क्या दिया रखा है, बट सी आई और एस आई का डिफरेंस जो वन फिफ्टी फाइव है, यानी ये किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, फाइव से, ठीक है, यानी ये भी किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाइव से। क्या बेटर लगा क्या बताओ, बात समझ में आई, फील कर पाए कि यार यानी दो साल से जब ऊपर वाला सवाल होगा तो मैं मान लो यहाँ प्रिंसिपल पता नहीं, प्रिंसिपल का आर परसेंट फिर से उसका आर परसेंट निकालूंगा, उसको इंटू में थ्री करूंगा, प्लस जो यहाँ पर value I P into R by hundred into R by hundred divided by उसका फिर से आर बाई हंड्रेड फिर इंटू में वन is in दोनों को जोड़ने पर फिर हमारा डिफरेंस आएगा, उसको हम इक्वेट करेंगे, फिर वो आपका फॉर्मूला बन जाएगा। कैलकुलेटिव है। उससे बेटर हमने ये यहाँ पर किया कि अगर प्रिंसिपल इतना होता, गोल्डन रेशियो से गए, अगर प्रिंसिपल इतना होता तो सी I S I का डिफरेंस इतना होता, बट डिफरेंस इतना है तो प्रिंसिपल इतना, प्रिंसिपल दे देगा तो हम ये निकालेंगे। क्या ये बात समझ में आई? अब एक और बात को समझना।
Net rate, net rate, effective rate, successive वाला मेथड, उससे भी इस सवाल को कर सकते हैं, लेकिन हम करेंगे नहीं। किससे करेंगे वैसे? हम नेट रेट को कब यूज करेंगे? जब ऐसा सवाल बनेगा जो एग्जैक्टली टू इयर्स का नहीं हो, एग्जैक्टली थ्री इयर्स का नहीं हो, एग्जैक्टली फोर इयर्स का नहीं हो, वहां पर यही हमारे पास एकमात्र ऑप्शन होता है। क्या बात को समझ पा रहे हो? <coughs> या फिर ये कब होता है, जैसे जब वही सेम पहले जैसा कंसेप्ट, जब ढाई साल साढ़े तीन साल हो, या फिर रेट डिफरेंट हो, या फिर रेट डिफरेंट हो डिफरेंट ईयर्स के लिए, उस वक्त यही एक ऑप्शन होता है हमारे पास। देखो जैसे पहले साल का रेट टेन परसेंट है, दूसरे साल का रेट टेन परसेंट है, तीसरे साल का रेट टेन परसेंट है, इफेक्टिव रेट कितना आता है टेन पर one one thirty one three three one आ जाता है ना, एक हज़ार रुपये वन थ्री थ्री वन बन जाते हैं, तो थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट आता है। याद आ रहा है क्या? देखो ये हो गया इक्कीस, x plus y plus x y upon hundred, x plus y thirty one plus x y upon hundred, two hundred ten upon hundred, two point one, ये आ गया आपका थर्टी थ्री पॉइंट वन। ये तो इलेवन बाई टेन के क्यूब से हो जाता है, one thirty one three three one upon one thousand, यानी एक हज़ार रुपये वन थ्री थ्री वन बन रहे हैं, तो थ्री थर्टी वन का इंटरेस्ट एक हज़ार पर, तो सौ पर कितना, थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट। इससे क्या समझे बताओ? इसका मतलब तीन साल में जो मेरा नेट रेट होगा कंपाउंड इंटरेस्ट के इन्वेस्टिंग पर, that will be thirty three point one percent. अच्छा सिंपल इंटरेस्ट पर कितना हो जाएगा बताओ? तो आपके साथ टेन परसेंट का रेट है, टाइम थ्री ईयर्स है, तो थर्टी परसेंट हो जाएगा। तो क्या यहाँ से आप मुझे अंतर बता पा रहे हो क्या? समझ में आ रहा है? यानी अगर मैं सौ रुपये इन्वेस्ट करता हूं तो सी आई और एस आई का जो अंतर होगा that will be three point one percent, यानी थ्री पॉइंट वन परसेंट की वैल्यू आपको दी हुई है और आपको हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालने का लगभग यही हो गया ना, थ्री पॉइंट वन इंटू में टेन, हंड्रेड इंटू में टेन। या बात को फील कर पाए तो ये एकमात्र ऑप्शन होगा जब ढाई साल और डिफरेंट रेट वाले सवाल होंगे, यानी फ्रैक्शन में टाइम हो या डेसिमल में टाइम हो और रेट डिफरेंट हो डिफरेंट ईयर के लिए, तब यही ऑप्शन है। जब से दो साल दो साल वाला तो हम into R by hundred into R by hundred करके कर लेंगे, लेकिन इंटू थ्री थ्री ईयर्स हो चाहे फोर ईयर हो, तो हम ये वाला मेथड यूज़ करेंगे। ये सब चीज़ें कैसे होंगी? जो ये शीट है अपनी क्लास की है ना, जितने भी मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ इनको एक से दो बार आपको रिवाइज करना है, फिर प्रीवियस ईयर की किताब लगाओगे, ये सारी चीज़ें आपके टिप्स पर आएंगी। अगर आपने प्रीवियस चैप्टर्स में ऐसा किया होगा तो आप उसको फील कर पा रहे होगे। हाँ ना बताओ, आ जाओ। अब वीडियो को पॉज करके I hope आप ट्राई करने योग्य हो चुके हैं, ट्राई करिए। देखो कह रहे डिफरेंस कंपाउंड इंटरेस्ट का सिंपल इंटरेस्ट का टाइम थ्री इयर्स है, तो जैसे उसने मेरे को थ्री इयर्स दिया, मैंने कहा यार गोल्डन रेशियो लिख लो three three one, rate twenty percent है, प्रिंसिपल हम कुछ मान लेते हैं, चाहे प्रिंसिपल दिया हो चाहे नहीं। रेट क्या है हमारा ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है वन बाई फाइव, तो नीचे से लिखना शुरू कर देते हैं वन इंटू में फाइव इंटू में फाइव और फिर इंटू में फाइव।
है ना। इसको तो इग्नोर कर देते हैं, ऐसे एग्जाम में क्रॉस मारो कि सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट के डिफरेंस में पहला तो इग्नोर करना है क्योंकि वो सिंपल इंटरेस्ट है। तो फाइव इंटू में थ्री हो गया आपका पंद्रह, ये हो गया आपका एक सोलह। यानी अगर प्रिंसिपल 125 होता तो सीआई और एसआई का डिफरेंस 16 होता, लेकिन सवाल में कह रहा है कि जो अंतर है वो 432 है, यानी 432 कितने रेशियो की वैल्यू है 16 की, और हमें बतानी है कितने की, 125 की। कर दें सॉल्व, चलो ऑप्शन छोड़ते हैं अभी। 16 से गया ये 16 दूनी बत्तीस, कितना आ गया आपका 112, तो सोलह छः के छियानवे, सोलह सत्ते एक सौ बारह, ठीक है। एक सौ पच्चीस और एक सौ, एक सौ पच्चीस और सत्ताईस को मल्टीप्लाई करना है। अगर 125 है तो आखिरी के तीन डिजिट ही देख सकते थे, क्यों हम लोड ले रहे थे यहाँ पर। तीन सौ पिचहत्तर आंसर इज करेक्ट. सही है क्या? यूनिट डिजिट से हो सकता है, यूनिट डिजिट हेल्प कर रहा है ना खूब सारी। आ जाइए, चलिए अब आई होप आप इस सवाल को ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत समस्या नहीं है। भले यहाँ देखने में आपको फ्रैक्शन दिख रही है, बट सवाल को एक बार ढंग से समझना है, ठीक है। सवाल को ट्राई करो भाई, क्या कह रहा है ये? कह रहा है what is the difference between the compound interest when interest is compounded six monthly. अब भाई सिक्स मंथली का मतलब क्या होता है, सीधे ही कह देते हैं हाफ ईयरली, लेकिन घुमा के लिख रहा है, कोई बात नहीं है। And the simple interest on a sum of बीस हजार रुपये फॉर डेढ़ साल और रेट है आपका टेन परसेंट। तो हम तुरंत समझे कि यार रेट ट्वेंटी परसेंट का मतलब, सॉरी टेन परसेंट का मतलब फाइव परसेंट हो जाएगा, फाइव परसेंट का मतलब होता है वन बाई ट्वेंटी, और टाइम यहाँ पर वन पॉइंट फाइव ईयर्स है तो ये थ्री ईयर्स हो जाएगा, तीन बार कंपाउंडिंग होएगी। थ्री ईयर्स के लिए हमने गोल्डन रेशियो लिख दिया three three one, one by twenty है तो हमें यहाँ पर क्यूब चाहिए, या फिर सीधे हम नीचे से स्टार्ट कर देंगे कि यार सबसे पहले वन ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करते जाओ, ये आ गया फिर ट्वेंटी, फिर आ जाएगा आपका फोर हंड्रेड, फिर आ जाएगा हमारा एट थाउजेंड। तो यहाँ से हम क्या समझ पा रहे हैं, इसको तो हटा देंगे, ये आ जाएगा आपका सिक्सटी, ये आ जाएगा वन। इसका मतलब ये है कि सी आई और एस आई का डिफरेंस सिक्सटी वन रुपीज़ होगा अगर प्रिंसिपल एट थाउजेंड होगा। लेकिन सवाल कह रहा है कि जो प्रिंसिपल है वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है, इसका मतलब sixty one is value of eight thousand rupees और हमें जो वैल्यू फाइंड आउट करनी है that is of twenty thousand rupees, ठीक। तो तीन जीरो से तीन जीरो ये चले गए, चार से गया ये दो बार और चार से गया ये पांच बार, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी डिवाइडेड बाई टू, तो ये आ जाएगा आपका one five two point five, one fifty two point five rupees. Option number D is correct, सही है। आगे बढ़िए, अब यहाँ पर one one by four years आ गया, कंपाउंडिंग फाइव मंथली हो रही है। कह रहा है what is the difference between compound interest when interest is compounded five monthly and the simple interest on sum of इतना फॉर इतने ईयर्स। अब जरा यहाँ पर ध्यान से आपको देखना है यार, इसका मतलब क्या है, फोर वन ज़ा four plus one five, five by four years हो गया, five by four years, years पहले लिख दिया है तो ये हो गया आपका फाइव बाई फोर ईयर्स, या फिर आप इसे कह सकते हो फाइव बाई फोर इंटू में ट्वेल्व, तो चार से गया तीन बार, पाँच दिया पंद्रह, यानी पंद्रह महीने। और रेट कितना है हमारा, रेट है हमारा ट्वेल्व परसेंट, तो ट्वेल्व परसेंट। अब ध्यान से देखो, अब जो हम ट्वेल्व परसेंट है वो एक साल का रेट है ना, हमारी जो कंपाउंडिंग हो रही है वो पाँच महीने में हो रही है, तो क्या कर देंगे, यानी ये तो पर एनम है, तो ये हो जाएगा आपका five percent five for five months, ठीक है, वो लिख नहीं रहे, five percent for five months, पंद्रह महीने है, कंपाउंडिंग फाइव मंथ्स में हो रही है, यानी कंपाउंडिंग हो कितनी बार जाएगी, तीन टाइम्स हो जाएगी कंपाउंडिंग। तो अब हम समझ गए कि यार हमें थ्री थ्री वन लिखना पड़ेगा, फाइव परसेंट का मतलब वन बाई ट्वेंटी होता है, तो वन ट्वेंटी, फोर हंड्रेड और एट थाउजेंड है ना। फिर वही चीज़ आ गई, ये कितना हो गया आपका सिक्सटी वन। अब सीधे देखते हैं उसने क्या दे रखा है हमें, what is the difference, principal दे रखा है बारह हज़ार हो गया, यानी सिक्सटी वन डिफरेंस होता अगर प्रिंसिपल एट थाउजेंड होता, लेकिन हमारा प्रिंसिपल है बारह हज़ार, तो तीन जीरो से तीन जीरो ये गए, चार से गए ये तीन बार, चार से गए ये दो बार, थ्री वन जा थ्री हो जाएगा, सिक्स थ्री जा एटीन हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू, तो कितना आ गया नाइन्टी वन पॉइंट फाइव है क्या ऑप्शन सही है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है मेरे हिसाब से, सबको समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। अब सवाल को एक बार ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। देखने को यहाँ पर कुछ one two by three years मिल रहा है, लेट अस सी क्या कह रहा है क्वेश्चन। कह रहा है difference in compound interest on a certain, on a certain interest sum, on a certain sum होना चाहिए था, ठीक है। ऑन अ सर्टेन सम है ten percent per annum for one year when the interest is compounded half yearly and yearly is eighty eight point eight. What is, अच्छा सवाल पढ़ लिया सबने, यानी अभी तक जो हम सवाल देख रहे थे वहां पर वो क्या दे रहा था आपको, कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस दे रहा था, लेकिन यहां पर तो कंपाउंड इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का ही अंतर कितना दे रहा है, eighty eight point eight zero दे रहा है, ठीक है। अब दो तरीके से कंपाउंडिंग की जा रही है, एक केस में तो ईयरली और एक केस में हाफ ईयरली। मुझे ये बताओ, चिंटू बताएगा है कि ईयरली कंपाउंडिंग अगर रेट हमारा सेम है, टाइम हमारा सेम है, तो ईयरली कंपाउंडिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है या हाफ ईयरली में, बताओ। I hope आप सब सब समझ समझ चुके होंगे, हैं, कि हाफ ईयरली में हमें सबसे ज़्यादा फायदा हो रहा होता है, उससे भी ज़्यादा फायदा हमें क्वार्टरली में होता है। मतलब कंपाउंडिंग जितनी जल्दी हो रही होती है हमें उतना फायदा होता है। तो हाफ ईयरली और ईयरली में, हाफ ईयरली में ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा मुकाबले ईयरली के। इतना समझ में आया पहला पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाओ भाई। यहां पर अगर आप देखो टाइम कितना है, वन ईयर है। अगर टाइम वन ईयर है तो क्या कंपाउंडिंग ईयरली जो हो रही है और सिंपल इंटरेस्ट जो है क्या उसमें फर्क होता है? मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं भाई, टाइम हमारा एक साल है तो एक साल का आप सिंपल इंटरेस्ट निकाल रहे हो, एक साल का आप कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल रहे हो, तो बराबर होता नहीं होता। ये लेक्चर वन में डिस्कस किया था कि अगर टाइम वन ईयर है तो सीआई और एसआई बराबर होंगे, अगर कंपाउंडिंग ईयरली हो रही है तब, हाँ या ना। इसमें कंपाउंडिंग ईयरली हो रही है और यहाँ पर कंपाउंडिंग हाफ ईयरली हो रही है। तो बेसिकली ये जो सवाल है ये कुछ नहीं, ये compounding half yearly minus simple interest वाला ही सवाल हो गया एक तरीके से। क्या बात को समझ पाए सभी? 88.80, बड़ी गंदी राइटिंग आ गई है जीरो के चक्कर में, ठीक है, ये बात समझ आई। अब इसका मतलब ये है कि हमारा प्रिंसिपल लेटर सपोज कुछ था, ठीक है, उसका हमने कितना परसेंट लिया है, रेट टेन परसेंट है, लेकिन कंपाउंडिंग हमारी हाफ ईयरली हो रही है तो रेट फाइव परसेंट हो गया, टाइम टू ईयर हो गया, तो P into में फाइव परसेंट मतलब one by twenty into one by twenty into one by twenty is equal to eight eight point eight zero. यहाँ से प्रिंसिपल निकलेगा, उसने प्रिंसिपल नहीं पूछा, उसने फाइनली पूछा था सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा। सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा अगर टाइम इतना है, एक साल नहीं, अगर टाइम इतना है तो कैसे करोगे, S I is equal to principal, पहले निकलेगा हमारा प्रिंसिपल, प्रिंसिपल कितना आ जाएगा एट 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 जीरो, ये डेसिमल हटा देते हैं ये दोनों जीरो से, इंटू में फोर, ये प्रिंसिपल हो गया, सॉल्व मत करो कट पिट जाएगा आगे। प्रिंसिपल इंटू में रेट कितना है, रेट है हमारा, अब टेन परसेंट ही ले लेंगे, अब क्या ले लेंगे टेन परसेंट ही, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट है, रेट हो गया टेन परसेंट, टाइम कितना है तो थ्री वन जा three plus two five by three और डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो प्रिंसिपल इंटू में रेट इंटू में टाइम अपॉन हंड्रेड। सॉल्व कर जाओ भाई इसको, कितना आ रहा है देखना जरा, कितना आ रहा है, दो जीरो से एक दो जीरो चले गए, तीन से ये कट रहा होगा तो थ्री टू जा सिक्स, ट्वेंटी एट, नाइन जा ट्वेंटी सेवन और थ्री सिक्स जा एटीन। अब क्या ऑप्शन से मैं जा सकता हूं, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो पीछे आ जाएगा जीरो, तो जीरो आ गया।
और बचा हमारे पास टू और सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट है। Five nine two zero is correct. क्या ये बात समझ में आई? अब बस अगर आप चाहो ये लिखना मत, अगर मैं आपको यही सवाल इफेक्टिव रेट से समझाऊं, ये हो गया एकदम प्रो लेवल, ठीक है। ये प्रो लेवल का मतलब ये हो गया कि हाँ जितना मैंने आपको बताया, सिंपल इंटरेस्ट आपने अच्छे से पढ़ा, कंपाउंड इंटरेस्ट आपने अच्छे से पढ़ा, तो आपका दिमाग बहुत ज़्यादा खुल चुका है। एक तरीका तो ये है, कोई दिक्कत नहीं, ये हमें नॉर्मली करना ही करना है। आप बहुत अच्छे से चीज़ें अगर समझे हो तो जो बात मैं यहाँ समझाने वाला हूँ हो सकता है आपके समझ में आ जाएगी। आ गई तो मतलब हाँ हम अच्छे से समझ रहे हैं, भले एग्जाम में अप्लाई ना कर पाए, ये भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या होता है, सवाल पढ़ते पढ़ते हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, बट कंसेप्ट की कितनी क्लैरिटी मिली है वो यहाँ पता चलेगा। जैसे देखो मैंने कहा कि रेट हमारा टेन परसेंट था, है ना, और कंपाउंडिंग हमारी हाफ ईयरली हो रही है, तो सीआई और एसआई के बीच का जो अंतर होगा अगर मैं रेट में बात करूं तो वो कितना होगा? तो आप कहोगे सर टाइम एक साल है तो सिंपल इंटरेस्ट तो हमें टेन ही मिलता, और जब यहाँ पर हो जाएगा फाइव परसेंट, फाइव परसेंट कैसे समझ पा रहे हो क्या, टेन परसेंट है लेकिन वो फाइव परसेंट हो जाएगा हाफ ईयरली, तो नेट रेट कितना हो जाएगा इसका, five plus five plus five into five upon hundred. तो यानी जब टाइम हमारा, जब टाइम हमारा टू ईयर्स होता है, यानी x plus y plus x y upon hundred वाला जब मैं फॉर्मूला लगाता हूँ, x plus y plus x y upon hundred, तो आप समझ रहे हो x is equal to y होता है जब रेट सेम है तब की बात अगर करें तो जो डिफरेंस होता है वो ये होता है टू ईयर्स के लिए। थ्री ईयर्स के लिए तो हम नहीं बोल सकते ना इससे, क्योंकि थ्री इयर्स के लिए दो बार ये फॉर्मूला लगाना पड़ता है तो फाइनली माइनस करना पड़ता है, बट जब तक टाइम हमारा टू ईयर्स है तो ये हमारा डिफरेंस दिखा रहा होता है। रीजन समझ में आ गया, क्योंकि अगर मान लो मैंने कहा रेट है सेवन परसेंट, अब समझो रेट सेवन परसेंट है तो दो साल का सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का जो डिफरेंस है रेट में कितना होगा, तो x plus y seven plus seven fourteen, ये तो सिंपल इंटरेस्ट ही हो गया, तो seven into seven upon hundred. ऐसे ही ये कितना आएगा, टेन तो आएगा ही आएगा वो simple interest, five into five upon hundred. तो क्या ये बात समझ पा रहे हो कि सी आई माइनस एस आई जब टाइम टू ईयर है तो आप सीधे करो, अच्छा रेट टेन परसेंट है तो फाइव परसेंट हो गया हाफ ईयरली कंपाउंडिंग, तो five into five twenty five, twenty five by hundred in point twenty five percent, point twenty five percent C I S I का डिफरेंस होगा। और उसने सिंपल इंटरेस्ट पूछा है इतने टाइम के लिए जहां पर रेट कितना है टेन परसेंट, तो नेट रेट कितना हो गया, नेट रेट जो है वो रेट इंटू टाइम उससे आ जाता है, रेट इंटू टाइम, तो रेट है हमारा टेन और टाइम कितना है तो थ्री वन जा three plus two five by three. ये समझ में आया? तो करने को हम एग्जाम में ऐसे डायरेक्ट कर सकते थे कि अंतर दिया है क्या 88.80, 88.80 या केवल एट तक लिख सकते थे। ये वैल्यू पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट की है और हमें जो वैल्यू पता करनी है वो ten percent R T R T की value rate into time is effective rate तो टेन इंटू में फाइव बाई थ्री की। खत्म। अब यहाँ से सॉल्व करो, वैल्यू हंड्रेड परसेंट आपकी यही सेम आने वाली है। देखो, इस डेसिमल से ये डेसिमल हट गया, फाइव से गया ये फाइव टाइम्स और फाइव से गया ये हमारा टू टाइम्स, थ्री से काटोगे ये कितनी बार जा रहा है देखना जरा, तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन और कितना बचा अपना एटीन, एटीन तो थ्री सिक्स जा एटीन, ठीक है। तो टू नाइन सिक्स ये जीरो बच गया इंटू में टू, तो दो सौ छियानवे यानी तीन सौ का डबल छः सौ, छः सौ में से कर दो आठ माइनस फाइव नाइन्टी टू एक जीरो। देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ बिल्कुल भी कि ये एग्जाम में ऐसे कर दो, ये समझ में आना इज़ इम्पॉर्टेंट कि कंसेप्ट हमारे क्लियर हो चुके हैं, उसमें दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ वहाँ भी पहुँच जाओगे, इसमें भी कोई दिक्कत समस्या नहीं। अब आप इसे आराम से ट्राई करो अपने हिसाब से, पहले सोचो, विचार करो कैसे क्या करोगे, ठीक है। देखा सभी ने, ट्राई करते ना। देखो इस सवाल में पहली बात, इस सवाल में फॉर्मूला अप्लाई होगा ही नहीं, इस सवाल में फॉर्मूला अप्लाई होगा ही नहीं, तो ये सवाल कैसे करना पड़ेगा, और इसमें रेशियो भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे हम। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टाइम जो है two two by five years है। तो यहाँ पर हमारा काम करेगा, हम किस मेथड को यहाँ पर यूज़ करेंगे, इफेक्टिव रेट को, नेट रेट को यूज़ करेंगे। बट जो तरीके आप इस सवाल को चाहे तो सर्च करना, जो तरीके आपको मैक्सिमम जगह पर बताए जाएंगे वो क्या होंगे कि आप यहाँ पर पेड़ बनाओ। पेड़ कैसे? जैसे वही बात है, रेट हमारा कितना है टेन परसेंट, टेन परसेंट का मतलब क्या हो गया, अब प्रिंसिपल दिया तो प्रिंसिपल को भी हम उठा सकते हैं, ठीक है, कि प्रिंसिपल हमारा आठ हज़ार रुपये है, ठीक है, तो प्रिंसिपल हमारा आठ हज़ार रुपये है, तो फर्स्ट ईयर हमें रेट, अब टाइम कितना है two two by five years, तो इसको थ्री मान लो, थ्री मान लो, वैसे थ्री से कम है तो हमें थ्री इयर्स के हिसाब से पहले चलना है। इसका पहले टेन परसेंट मिलेगा एट हंड्रेड रुपीज़, दूसरे साल इसका टेन परसेंट मिलेगा एट हंड्रेड रुपीज़, और तीस और दूसरे साल इस इंटरेस्ट पर भी इंटरेस्ट मिलेगा एट्टी रुपीज़, तीसरे साल एट थाउजेंड पर मिलेगा एट हंड्रेड, पहले वाले एट हंड्रेड पर मिलेगा एट्टी, दूसरे वाले एट हंड्रेड पर मिलेगा एट्टी, फिर दूसरे वाले इस एट्टी पर मिलेगा, डिवाइड बाई कितना करना है, कितना करना है, टेन परसेंट यानी एट। बात सही है। अब समझो, ये हमारा डायग्राम अगर होता तो, तो मैं गोल्डन रेशियो से कर देता थ्री थ्री वन, लेकिन है क्या, हमारा जो पैसा है तीसरे साल पूरे साल के लिए इन्वेस्ट हुआ ही नहीं, हमारा जो पैसा है वो इन्वेस्ट हुआ है दो साल प्लस दो बाई पाँच, यानी इसका टू बाई फाइव मेरे को मिलेगा। अब देखो उसने सवाल में पूछा क्या है, कह रहा what is the difference between simple interest and compound interest. तो सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का अंतर बताइए। यानी क्या है, जैसे तीसरे साल की अगर बात करें तो मुझे आठ सौ रुपये नहीं मिलता, इसका टू बाई फाइव मिलता। टू बाई फाइव है ना? हाँ। ऐसे इसका भी टू बाई फाइव मिलता, ऐसे इसका भी टू बाई फाइव ही मिलता, क्योंकि टू बाई फाइव टाइम के लिए इन्वेस्ट हुआ, इसका भी टू बाई फाइव ही मिलता, ये हो रहा होता। बात समझ में आ रही है? तो उसने कहा भाई हमें सिंपल इंटरेस्ट की बताओ ही मत, हमें सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का डिफरेंस बताओ, नहीं पहली लाइन छोड़ दो, ये बताओ मेरे को वैल्यू क्या है। तो ये तो हो गया आपका एट्टी प्लस ये पूरा कर लो, इस पूरे को जोड़ के उसका टू बाई फाइव निकाल लो, इंडिविजुअली क्या निकालोगे, तो कितना हो गया eight hundred, sorry not eight hundred, one sixty plus eight, तो one sixty plus eight one sixty eight into में टू बाई फाइव, इसे ऊपर नीचे टू सौ और अगर मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो नीचे टेन बन जाएगा, तो टू टू जा फोर, एट फोर जा thirty two, sixteen four sixty four plus three is sixty seven और डिवाइडेड बाई टेन है तो sixty seven point two plus इसमें कर दो एट्टी, तो कितना आ गया भाई पॉइंट टू आएगा, ये आ गया सेवन, छः छः बारह और दो चौदह, one forty seven point two will be the right answer. एक तरीका तो ये है जो हम यूज नहीं करेंगे, भाई कितना लंबा बनते जा रहा है, चार साल हो जाएगा तो चार साल का बनाते रहेंगे क्या? हमने तो पहले ही ट्री को बनाना अवॉइड किया था। तो ट्री का जो ऑल्टरनेटिव आया था वो क्या था बताओ? तो वो हमारा रेशियो वाला मेथड था, लेकिन रेशियो तो यहाँ काम नहीं करेगा two by five two by five में। तो बेस्ट अप्रोच क्या है, नेट रेट। नेट रेट मतलब देखो, सबसे पहली बात, पहले जो मेरा पैसा है टेन, दो साल के लिए इन्वेस्ट करना है, देखो टेन टेन और यहाँ पर टू बाई फाइव। देखो हमारा पैसा पहले यहाँ पर मैं सी आई की बात कर लेता हूँ, यहाँ बात कर लेंगे एस आई की। यहाँ पर नेट रेट कितना आ रहा है, देखो पहला एक साल पैसा इन्वेस्ट रहा, फिर एक और साल इन्वेस्ट रहा, दो साल हो गए, फिर पैसा इन्वेस्ट रहा है टू बाई फाइव ईयर के लिए, आया ना। तो जब एक साल के लिए है तो रेट हमारा पूरा का पूरा टेन लिखो, यहाँ पर भी पूरा का पूरा टेन लिखो, यहाँ पर टू बाई फाइव है तो टेन इंटू में टू बाई फाइव। तो एग्जाम में अभी तो ये मैंने आपको समझाने के लिए लिख दिया है, एग्जाम में आपने ये लिखना है टेन पहले साल, दूसरे साल टेन, तीसरे साल पूरा नहीं है तो तीसरा साल पूरा नहीं है तो टेन इंटू में जितना टाइम है उतना परसेंटेज मिल जाएगा। तो ये कितना हो गया टेन, ये हो गया टेन और फाइव टू जा टेन और टू टू जा फोर। तो सिंपल इंटरेस्ट तो आप सीधे ही देख लोगे, जोड़ दो बस कि हमारा पैसा इतने परसेंट बढ़ गया, बिल्कुल simple, ten plus ten plus four. अब अगर कंपाउंड इंटरेस्ट का हमें नेट रेट निकालना है तो यहाँ पर सॉल्व कर लो, x plus y plus x y upon hundred twenty one आ जाएगा। फिर ऐसे इक्कीस प्लस चार पच्चीस plus x y upon hundred, तो इक्कीस इंटू में चार कितना आ जाएगा, ये हो गया आपका eighty four, zero point eight four आ गया, सही है ना, हाँ पॉइंट एट फोर, ये हो गया twenty five point eight four. तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, कहाँ पे लिख जाऊँ, यहाँ पे लिख देता हूँ, तो यानी कि C I minus S I is equal to one point eight four percent. क्या ये वाली बात क्लियर है सबको? किसी को भी इसमें कोई डाउट नहीं है ना कि भाई 25.84 में से मैंने 24 माइनस कर दिया, 1.84% आ गया। इसका मतलब प्रिंसिपल दिया है ना, तो देयरफॉर C I minus S I is equal to one point eight four percent है तो डिवाइड बाई हंड्रेड इंटू में एट थाउज़ेंड एक दो एक दो, ठीक है। फिर ये डेसिमल अब या तो फिर वो ये, चलो ठीक है, फिर यहाँ से डेसिमल चाहे तो हटा दो और नीचे दो जीरो लगा दो। दो जीरो मैंने इसलिए लगाया कि एक जीरो से तो एक जीरो कट गया, बाकी हम डेसिमल लेके आ जाएँगे। एट फोर या थर्टी टू होता है। मैंने कहा या तो पूरा मल्टीप्लाई कर सकते हैं या मैं ऑप्शन में देखूं कि पॉइंट टू होगा, नहीं तो मल्टीप्लाई करके देखो आठ चौक बत्तीस, फिर एट एट या sixty four plus three sixty seven, eight one जा एट प्लस हमारा कितना था सिक्स था, तो फोर्टीन आ गया। बात क्लियर है ना? तो ये वाला मेथड अच्छा लगा है ना। इसको हम फास्ट कर सकते हैं, नहीं कर सकते बताओ। इसको मैं पूरा फास्ट करके दिखाऊं, पहले लिख लो, देखने में लग रहा होगा, अब मैं हटा देता हूँ पूरा, लिख लिया ना, चलो लिख लेना। Exams में देखते हैं हम करेंगे यार टेन पहले साल, यहाँ पर कोई मेथड नहीं, नेट रेट लगेगा क्योंकि यहाँ पर पूरा ईयर नहीं है, तो टेन टेन फिर टेन इंटू में टू बाई फाइव ईयर, तो इंटू में टू बाई फाइव कितना आ गया ये, फाइव टू जा टेन, टू टू जा फोर, तो हम लिख लेंगे एक तो हो गया टोटल ट्वेंटी फोर हो गया, ये तो सिंपल इंटरेस्ट हो गया, ये आ गया x plus y plus x y hundred twenty one, ये हो गया एक्स प्लस वाई यानी कि पच्चीस और x y upon hundred eighty four point eight four हो गया। इन दोनों को माइनस करो कितना वन पॉइंट एट फोर, यानी वन पॉइंट एट फोर परसेंटेज हमें निकाल लेना है किसका, प्रिंसिपल का। कितना है वो हमारा आठ हज़ार है, एक दो तीन, डेसिमल हटाओ, दो जीरो हटा दो, फिर एक जीरो से एक जीरो हटा दो, आठ चौक बत्तीस पीछे टू डिवाइडेड बाई टेन। तो इस तरीके से Exams में करना होगा, ठीक है। प्रैक्टिस करते करते आप यहाँ तक शत प्रतिशत पहुंच जाओगे। तो इसी के साथ हमारा सी I S I वाला जो टाइप है माइनस वाला वो होता है एंड। तो यानी यहाँ तक इस, इस टाइप में हमने क्या चीज़ देखी भाई, सी आई में आप एक चीज़ देख रहे हो कि तरीका एक नहीं है, तरीका कई सारे हैं, कभी कोई कभी कोई, बट प्रैक्टिस के साथ ही समझ में आ रहा होगा कि कौन सा तरीका कब अप्लाई करना है।